Welcome friends, मैं अंकुश सिंह आपका फिर से जीके की 15 सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ this yon instructor में स्वागत करता हूं। यह 15 प्रश्न बहुत ही अच्छे लेवल का है जिसे हम डिटेल में हल करेंगे और यह प्रश्न हम इसलिए हल कर रहे हैं क्योंकि इससे कई बार परीक्षा में प्रश्न पूछा गया है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर भी जरूर करें और इस तरह की वीडियो डेली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए बिना देरी किए हम वीडियो को शुरू करते हैं। आपको इसमें से किसी का भी आंसर पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। पहला क्वेश्चन लिया है मैंने, which device is use to measure very low temperature of object. किस डिवाइस का यूज किया जाता है वेरी लो टेम्परेचर को मेजर करने के लिए? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, क्रायोमीटर ही डिवाइस है जिसका यूज़ हम लोग वेरी लो टेम्परेचर को मेजर करने के लिए करते हैं। और आपको पायरोमीटर का भी ध्यान रखना है, पायरोमीटर जो है इसका यूज़ हम लोग करते हैं वेरी हाई टेम्परेचर को मेज़र करने के लिए। पायरोमीटर जो है इसका यूज़ हम लोग करते हैं वेरी हाई टेम्परेचर को मेज़र करने के लिए और क्रायोमीटर का यूज़ करते हैं वेरी लो टेम्परेचर को मेज़र करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what is the hearing range of human ear. तो ह्यूमन ईयर जो होता है उसका हियरिंग रेंज मतलब सुनने की क्षमता कितनी होती है, आपको ये बताना है। इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, twenty hertz to twenty thousand hertz. तो मानव के कान जो है उसके सुनने की क्षमता 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक होती है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number three, atomic theory of matter was given by. तो मैटर का एटॉमिक थ्योरी है वह किसके द्वारा दिया गया है, आपको वह बताना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, Dalton. Dalton ही वो साइंटिस्ट थे जिन्होंने मैटर का एटॉमिक थ्योरी दिया था। डाल्टन आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, F E has 26 proton in its nucleus, what are the number of protons in F E two plus. नीचे जो माइनस लिखा गया आप ये हटा लीजिएगा, ये मिसप्रिंट हो गया है। तो एफ ई टू प्लस में कितने इलेक्ट्रॉन की संख्या होगी अगर एफ ई में 26 प्रोटॉन है, यहाँ प्रोटॉन का संख्या दिया है और आपको एफ ई टू प्लस में इलेक्ट्रॉन की संख्या बतानी है। तो आपको ध्यान रखना है, इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 24। ये कैसे होगा आपको हम आगे बताते हैं। तो देखिए, जैसे कोई भी अगर एटम है उसमें अगर इलेक्ट्रॉन का संख्या दिया हुआ हो या प्रोटॉन का संख्या दिया है तो आपको ध्यान रखना है कि उसमें जितने प्रोटॉन की संख्या होगी उतने ही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होगी, मतलब दोनों जो है एटम का बराबर होता है। और जितना ये होगा नंबर ऑफ प्रोटॉन उतना ही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा और वही उसका एटॉमिक नंबर भी हो जाएगा, जिसे हम जेड से डिनोट करते हैं। तो आप क्वेश्चन में देख सकते हैं यहाँ पर आयरन है एफ ई जिसमें 26 प्रोटॉन है, तो एफ ई टू प्लस में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? तो जितना प्रोटॉन है मतलब 26 अगर प्रोटॉन है तो इसमें इलेक्ट्रॉन का संख्या भी 26 हो जाएगा। और आप यहाँ देख सकते हैं एफ ई टू प्लस का निकालना है तो यहाँ पर टू प्लस में है तो आप क्या कीजिएगा, इसमें से टू माइनस कर दीजिएगा। मतलब अगर यहाँ पे प्लस में रहे जो नंबर उसे आप माइनस कर दीजिएगा, और अगर माइनस में रहेगा तो प्लस कर दीजिएगा। तो यहाँ पर टू प्लस था, टू माइनस कर दिया तो इसका सही आंसर हो जाएगा ट्वेंटी फोर। मतलब एफ ई टू प्लस में कितना होगा इलेक्ट्रॉन का संख्या, तो twenty four, option number B इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number five, an atom of element has atomic number seventeen and mass number thirty six, the number of neutron in its nucleus is. तो बताना है आपको कि एक एटम है जिसमें एटॉमिक नंबर 17 दिया हुआ है। एटॉमिक नंबर कितना है तो आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे दिया एटॉमिक नंबर 17 और मास नंबर है 36। तो बताना है उसमें न्यूट्रॉन की संख्या कितनी होगी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 19। तो कैसे होगा, आप इसका फॉर्मूला ध्यान रखिए कि number of neutron is equal, number of neutron निकालना है तो number of neutron is equal to mass number minus atomic number. आप इस फार्मूला को लिख लीजिए, number of neutron is equal to mass number minus atomic number. तो मास नंबर दिया हुआ है थर्टी सिक्स, अब माइनस कर लीजिएगा आप एटॉमिक नंबर सेवनटीन को, तो घटाएंगे तो नाइनटीन आएगा। इसका सही answer option number C nineteen हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which device is use to measure radioactivity. तो किस डिवाइस का यूज़ करते हैं हम लोग रेडियो एक्टिविटी को मेजर करने के लिए? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B Geiger Muller counter. Geiger Muller counter ही है जीएम काउंटर, जिसका यूज़ हम लोग रेडियो एक्टिविटी को मेज़र करने के लिए करते हैं। और आपको ध्यान रखना है कि रेडियो एक्टिविटी जो है इसका आविष्कार किसने किया था, तो बैक्यूरल ने किया था। बैक्यूरल जो है इन्होंने ही इसका आविष्कार किया था रेडियो एक्टिविटी का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, if temperature of any liquid, किसी लिक्विड का टेम्परेचर 32 डिग्री फ़ारेनहाइट है तो बताना है कि उसका टेम्परेचर सेल्सियस में कितना होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सेवन का option number B zero degree C. कैसे होगा तो आपको हम बताते हैं सारे टेम्परेचर के बारे में कैसा इसका रिलेशन होता है। तो आपको ध्यान रखना है यहाँ पे formula C by hundred is equal to F minus thirty two by one hundred eighty, R by eighty is equal to K minus two hundred seventy three by hundred. तो आप यहाँ पे सी देख रहे होंगे, सी मतलब हो गया Celsius scale, F for Fahrenheit scale, R for Richter scale and K for Kelvin scale. तो सारा मैंने यहाँ पर स्केल में ले लिया है, जिससे आप आसानी से किसी भी तरह क्वेश्चन को आसानी से इस फार्मूला से हल कर सकते हैं। तो आप इस फार्मूला को क्वेश्चन को इस फार्मूला को नोट डाउन जरूर कर लें, क्योंकि यह फार्मूला बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि क्वेश्चन में क्या दिया था, कि लिक्विड का टेम्परेचर फ़ारेनहाइट में दिया हुआ है थर्टी टू और बताना है कि सेल्सियस में कितना होगा। तो सबसे पहले आप यहाँ पे इस फार्मूला में डाल दीजिएगा। तो फ़ारेनहाइट में दिया हुआ है थर्टी टू, मैंने इस फार्मूला को ले लिया, सेल्सियस और फ़ारेनहाइट वाला को ले लिया है। तो फ़ारेनहाइट दिया हुआ है थर्टी टू और सेल्सियस हमें निकालना है, तो इस फार्मूला में बन जाएगा। तो इसको मैंने जब लिख लिया C by hundred is equal to F minus thirty two by one hundred eighty. तो फ़ारेनहाइट थर्टी टू है तो मैंने यहाँ पे थर्टी टू ले लिया और सी बाई हंड्रेड को वैसे लिख लिया है मैंने, और थर्टी टू में से जब थर्टी टू घटेगा तो जीरो हो जाएगा, और ये जो हंड्रेड है ये डिवाइड में है तो ये यहाँ पे मल्टीप्लाई में आ गया और नीचे वन हंड्रेड एट्टी लिख लिए। तो जीरो को जब हंड्रेड वन हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे और वन एट्टी से डिवाइड करेंगे तो मल्टीप्लाई करने पे जीरो होगा, और इसे जब वन एट्टी से डिवाइड करेंगे तो जीरो ही हो जाएगा। तो इस तरह मैंने यहाँ पे निकाला है कि अगर थर्टी टू डिग्री फ़ारेनहाइट में है तो उसका सेल्सियस में जीरो डिग्री हो जाएगा, आपको ध्यान रखना है। और आप इस फार्मूला को नोट डाउन कर लें, इसी फार्मूला से आप किसी का भी मान निकाल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Name the wave which have the highest frequency. कौन सा वेव है जिसका फ्रीक्वेंसी सबसे हाई होता है, सबसे ज़्यादा होता है? तो एट नंबर का आंसर हो जाएगा option number A, gamma rays. तो आपको ध्यान रखना है कि गामा रेज जो है इसी में सबसे हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी होता है। तो हम आपको सभी रेज के फ्रीक्वेंसी को पूरे ऑर्डर में बताएंगे, तो आप यहाँ ध्यान रखिएगा। इसका ट्रिक हो जाएगा, आप याद रख सकते हैं R M I V U X G, increasing order में है। आपको याद रखना है कि मैंने इस तरह लिखा हुआ है, इस तरह इंक्रीजिंग ऑर्डर में है, ठीक है। तो इंक्रीजिंग ऑर्डर तो R M I V U X G, इसे आप याद रखिएगा। तो देख सकते हैं आपकी आर, आर फॉर हो जाएगा रेडियो वेव्स, तो सबसे लो फ्रीक्वेंसी होता है रेडियो वेव में, और सबसे ज़्यादा ये मैंने आपको बताया क्वेश्चन में गामा रेज, गामा रेज का फ्रीक्वेंसी सबसे अधिक होता है और रेडियो वेव का सबसे कम होता है। उसके बाद आपने इंक्रीजिंग ऑर्डर में देख सकते हैं रेडियो वेव के बाद आ जाएगा माइक्रोवेव, माइक्रोवेव के बाद इंफ्रारेड रेडिएशन, उसके बाद हो जाएगा विजिबल लाइट, उसके बाद है अल्ट्रावायलेट रेज और रेडिएशन, और उसके बाद आ जाएगा एक्स रेज, और सबसे लास्ट में है गामा रेज। तो आपको ये दोनों ध्यान में रखना है कि रेडियो वेव में सबसे लो फ्रीक्वेंसी होता है और गामा रेज में सबसे हाई फ्रीक्वेंसी होता है, और बीच वाला भी आप याद रखिएगा, कभी-कभी बीच वाला भी पूछ देता है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं question, light year is the unit of. Light year जो है यह किसका यूनिट है? नाइन नंबर क्वेश्चन है कि लाइट ईयर जो है यह किसका यूनिट है, तो आपको ध्यान रखना है लाइट ईयर डिस्टेंस का यूनिट है। लाइट ईयर मतलब होता है कि लाइट के द्वारा पूरे साल में कितना दूरी तय किया गया है उसे हम लाइट ईयर कहते हैं, और यह जो है दूरी का इकाई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, echo is produce due due to. तो इको जो है वह कैसे प्रोड्यूस होता है, कैसे उत्पन्न होता है, आपको ये बताना है। तो इको जो है यह प्रोड्यूस होता है रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के द्वारा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, reflection of light. Echo जो है वह रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के कारण प्रोड्यूस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, at which temperature density of water is maximum. किस तापमान पे पानी का घनत्व सबसे अधिक होता है। इलेवन नंबर क्वेश्चन है कि किस तापमान पर पानी का घनत्व सबसे अधिक होता है। तो आपको ध्यान रखना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार परीक्षा में पूछा गया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, four degree C. चार डिग्री सी पे पानी का घनत्व सबसे अधिक होता है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आउट ऑफ लाइट और साउंड, लाइट और साउंड में कौन जो है वैक्यूम में ट्रैवल नहीं कर सकता है। तो इसका आपको आंसर देना है कि इस दोनों में से कौन सा जो है वह वैक्यूम में ट्रैवल नहीं कर सकता है। तो आपको ध्यान रखना है कि लाइट जो है वैक्यूम में ट्रैवल कर सकता है, लेकिन साउंड जो है वैक्यूम में ट्रैवल नहीं कर सकता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, sound. Sound can not travel in vacuum. Next question देखते हैं, conversion of liquid into gas is called. अब लिक्विड है अगर वो गैस में चेंज होता है तो उस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं। जैसा कि आप देखते होंगे नेचर या इन्वायरमेंट में भी, एटमॉस्फेयर में, कि जब पानी उड़ता है तो उसे हम इवापोरेशन कहते हैं। तो पानी क्या होता है, तो पानी लिक्विड होता है और वह उड़ने के बाद वेपर बन के चला जाता है। तो ये किसका एग्जाम्पल है, तो यह इवापोरेशन का एग्जाम्पल है। तो आप इस तरह याद रख सकते हैं कि अगर कोई लिक्विड जो है वह अगर गैस में चेंज होता है तो उस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, तो इवापोरेशन कहते हैं, आपको याद रखना है। इस तरह का और भी है जिसे मैं आगे बता रहा हूँ। तो इवापोरेशन जो था इसमें लिक्विड जो है गैस में चेंज होता है, जो मैंने आपको एग्जांपल भी दे दिया वाटर का भी। नेक्स्ट है कंडेंसेशन। तो कंडेंसेशन में कोई गैस जो है वो लिक्विड में चेंज होता है। जैसा कि आप एग्जाम्पल में देखते होंगे, आप डेली देखते होंगे कि अगर आप कभी खाना बनाते हैं घर में, चावल जब बनता होगा तो आप उससे अगर सीटी जो निकलता है तो उससे जो भाप निकलता है, सीटी से भाप निकलता है, उसके आप ऊपर अगर कुछ लगा दीजिएगा, किसी भी चम्मच या किसी भी बर्तन को लगाइएगा तो उसके ऊपर फिर से पानी हो जाता है। तो वह एक कंडेंसेशन का एग्जाम्पल है, आपको याद रखना है। जब भी उससे सीटी को आप उठाइएगा तो उससे भाप की तरह निकलेगा और वो भाप जो है किसी भी चीज़ को, अगर चम्मच को लगाइएगा तो चम्मच के ऊपर पानी आ जाता है। तो वो जो प्रोसेस है उस प्रोसेस को हम लोग कंडेंसेशन कहते हैं, जिसमें गैस रहता है और वो लिक्विड में चेंज हो जाता है। और लास्ट है सब्लिमेशन। तो सब्लिमेशन जो होता है इसमें सॉलिड जो है सीधा गैस में चेंज होता है। एग्जाम्पल में आप अगर पूजा करते होंगे या आप देखते होंगे कैम्फर, कैम्फर मतलब कपूर होता है। अगर आप कैम्फर को, कपूर को जलाइएगा तो उसे जलाने के बाद देखिएगा आप सीधा हुआ सॉलिड से गैस में चेंज हो जाता है। तो इस तरह यह एग्जाम्पल था कैम्फर सब्लिमेशन का।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what is the unit of frequency. Fourteen number question है कि फ्रीक्वेंसी का जो है यूनिट क्या होता है। तो आपको ध्यान रखना है कि फ्रीक्वेंसी का unit, unit of frequency is called hertz. Hertz जो है यूनिट ऑफ फ्रीक्वेंसी है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा डी। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है, unit of frequency is called hertz. और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, what what is the unit of power of lens. तो पावर ऑफ लेंस जो है उसका यूनिट क्या होता है आपको बताना है। तो unit of power of lens is called dioptre. Dioptre जो है यह पावर ऑफ लेंस का यूनिट है, आपको याद रखना। और इसका आप फॉर्मूला भी याद रखते हैं कि power of lens is equal to one by F, it means power of lens is equal to one by focal, focal length. तो आज के लिए बस ना ही। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। और इस तरह की वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस ज़रूर कर लें। और आप इस तरह की और वीडियो देखने के लिए कंप्यूटर, जीके या साइंस का और भी वीडियो पाने के लिए आप प्ले लिस्ट में जा सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।